अगर हम लोग पुराने लेक्चर की बात करें तो वाइंडिंग फैक्टर वाला एक लेक्चर मैंने आपके लिए लिया था, उसके अंदर मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई थी कि फुल पिच क्या होता है, शॉर्ट पिच क्या होता है और ओवर पिच क्या होता है, ये पूरा हमने उसमें डिटेल में सीखा था। और मैंने ये भी बताया था कि शॉर्ट और ओवर पिच लगभग एक जैसे होते हैं, डिपेंड करता है on the direction of rotation. Then मैंने आपको ये चीज़ एक विजुलाइज करके बताई थी कि क्यों फुल पिच में मैक्सिमम वोल्टेज हमें मिलता है एक कॉइल, पर्टिकुलर कॉइल के बीच में, यानी कि कॉइल साइड वन और कॉइल साइड टू का जब हम लोग डिफरेंस लेते हैं या कह सकते हो एक कॉइल का आउटपुट वोल्टेज लेते हैं, तो अगर फुल पिच होगी तो वहाँ पे मैक्सिमम वोल्टेज मिलेगा, वहीं पे अगर शॉर्ट पिच होगी या ओवर पिच होगी तो वोल्टेज डाउन हो जाता है। ये ऑलरेडी हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था। देन मैंने आपको बताया था कि ये दोनों का डिफरेंस होगा, यानी कि फुल पिच कॉइल में मिलने वाला वोल्टेज कॉइल में और जो शॉर्ट पिच में जो मिलने वाला वोल्टेज है, इनके बीच का जो डिफरेंस होता है वो Pitch factor होता है, ठीक है। तो नाउ इस लेक्चर में मेरा नाम pranjal है और इस लेक्चर में बात करने वाला हूँ Pitch factor के बारे में। बहुत डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे Pitch factor, यही हमारे इस डिस्कशन का टॉपिक है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। नाउ सबसे पहले अगर बात की जाए, यहाँ पे मैं दो कॉइल्स ले रहा हूँ अगेन, तो एक मैं लेता हूँ full pitch coil, full pitch, ठीक है, फुल पिच कॉइल जिसके अंदर जो एक कॉइल होगी उसकी जो कॉइल साइड्स हैं, these are the two coil sides, coil side one and coil side two, ठीक है। अभी तक इसके ऊपर मैंने कॉइल पिच क्या होती है, पोल पिच क्या होता है, ये सब आपको बहुत अच्छे से आ चुका होगा, ठीक है, क्योंकि अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसका लेक्चर मेरे प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं। फेज स्प्रेड, स्लॉट पर पोल पर फेज, ये सब चीज़ें आपने सीख ली होंगी, ठीक है। नाउ अगर मान लेते हैं ये मेरे पास एक कॉइल है, ठीक है, और उसकी दो कॉइल साइड्स हैं और ये क्या है, फुल पिच है। तो फुल पिच का क्या मतलब हो गया, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितना है, इलेक्ट्रिकली, इलेक्ट्रिकली 180 डिग्री का फेज स्पैन, कॉइल स्पैन है, यानी कि कॉइल का जो स्पैन है वो कितना, इलेक्ट्रिकली 180 डिग्री, ठीक है। और इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर एक सिरा इसका यहाँ नॉर्थ पोल के जस्ट नीचे है तो दूसरी कॉइल साइड जो होगी वो कहाँ होगी, साउथ पोल के जस्ट नीचे होगी, ठीक है, क्लियर हो गया। तो नाउ अब क्योंकि एक, एक सिरा हमारा नॉर्थ पोल के नीचे है और दूसरा सिरा क्या है, साउथ पोल के नीचे है, तो ऐसे केस में अगर वोल्टेज की बात करें तो अगर नॉर्थ पोल के अंडर हमें पॉजिटिव ई मिल रहा है, this one is plus E, तो साउथ पोल के अंडर हमें क्या मिलेगा, निगेटिव ई मिलेगा, तो this one is minus E मिलेगा मुझे साउथ पोल के अंडर में, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं नेट वोल्टेज की, नेट वोल्टेज की बात करें, ठीक, net voltage, uh, in full pitch coil वो कितना होगा, तो वो तुम्हारे इनके बीच का डिफरेंस हो जाएगा, यानी कि voltage of C one minus voltage of C two, यही तो होगा। वोल्टेज ऑफ सी वन कितना है, plus E minus voltage of C two कितना है, माइनस ई, तो यानी कि नेट वोल्टेज कितना हो जाएगा, टू ई हो जाएगा। समझ में आ गई, क्लियर हो गया यहाँ पे, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो अगर ये दोनों क्या है, यानी कि एडिटिव पोलैरिटी में ये काउंट होंगे अगर इनके बीच का हम लोग वोल्टेज निकालते हैं, यानी कि यहाँ से यहाँ तक बात करें ई नेट वोल्टेज की, तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, अगर ई नेट का जो मैं डायग्राम बनाना चाहूँ तो फेजर डायग्राम, तो वो कैसा बनेगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, एल्जेब्रिक सम, यानी कि this one is your E one and this one is your E two.
ठीक है। और क्यों भाई दोनों सेम फेज में क्यों आ गए, क्योंकि हम लोग डिफरेंस की बात कर रहे हैं, नेट पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हैं ना, इसलिए। अगर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं निकाल रहे होते तो ई वन ये पलट के आता ई टू, ठीक है। तो इस तरीके से आएगा और यहाँ से यहाँ तक का जो नेट वोल्टेज हो जाएगा, this one is your E net voltage, जो कितना होगा, जो आपका है two E in case of full pitch coil. Clear हो गया यहाँ पे, तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। This one is your full pitch case, ठीक है, ये चीज एकदम क्लियर कर दी मैंने, फुल पिच में हमारे आउटपुट क्या आएगा। नाउ अगर बात कर लेते हैं शॉर्ट पिच की, ठीक है। अब मैं बात करने जा रहा हूँ शॉर्ट पिच की, बहुत ध्यान से समझना, शॉर्ट पिच, ठीक है। शॉर्ट पिच में भी हम लोग क्या करेंगे, कॉइल लेंगे और कॉइल, ये कॉइल सेकंड साइड हो गई, this one is coil side one हो गई, ठीक है। तो ये हो गई coil side one, this one is coil side two. Now अगर फुल पिच होती तो फुल पिच से ये जो कॉइल साइड है वो कुछ शॉर्ट है, ये हो गई फुल पिच, ठीक। This one is your full pitch होती, लेकिन ये हमारी ये वाली कॉइल है, हम इस वाला केस ले रहे हैं शॉर्ट पिच, तो कितनी शॉर्ट है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, ये ये डिस्टेंस हो गई, ये इनके बीच की कॉइल स्पैन कह सकता हूं मैं इसे, ठीक है। तो अब ये जो शॉर्ट पिच कॉइल है ये कितना बीटा डिग्री शॉर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स है, बीटा डिग्री शॉर्ट है, ठीक है। यानी कि मैं जो शॉर्ट पिच की बात कर रहा हूं, आपको याद होगा मैंने बताया था, शॉर्ट पिच जो होती है इन टर्म्स ऑफ स्लॉट भी हो सकती, in in, in terms of angle भी हो सकती है। तो यहाँ पे एंगल के टर्म्स में बात कर रहे हैं क्योंकि हमें फेजर डायग्राम बनाना है। तो ये जो शॉर्ट पिच है ये बीटा डिग्री शॉर्ट है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक ये जो शॉर्ट है ये कितना है, ये डिस्टेंस बीटा डिग्री का शॉर्ट है। तो शॉर्ट पिच कॉइल कितनी बीटा डिग्री शॉर्ट है, तो ये जो डिस्टेंस हो गई यानी कि कॉइल साइड वन और कॉइल साइड टू के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, वो electrically electrically equal to 180 degree minus का बीटा। 180 डिग्री अगर होती तो 180 डिग्री देखो यहाँ तक होती, यहाँ तक होती तो 180 डिग्री होती, लेकिन जब बीटा उसमें से माइनस कर दोगे तो ये जो डिस्टेंस निकल के आएगी वो 180 डिग्री माइनस बीटा आएगी, जहां पे बीटा क्या है, बीटा है तुम्हारा short pitch angle, short pitch angle. Clear हो गया। तो बीटा तुम्हारा क्या है, शॉर्ट पिच एंगल है, यानी कि इतना एंगल शॉर्ट है, यहां तक इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ओके, नाउ अब अगर मैं फेजर डायग्राम बनाना शुरू करूं तो फेजर डायग्राम बिल्कुल वैसे ही जैसे कि अभी हमने इसका बनाया था, इसके में भी वोल्टेज, सॉरी वोल्टेज अगर बनाना चाहें तो देखो यहाँ पे वही सेम, यहाँ पे प्लस ई मिल रहा होगा नॉर्थ पोल के अंडर में, यहाँ तुम्हारा नॉर्थ पोल होगा और यहाँ पे आपका क्या होगा, साउथ पोल होगा, सॉरी यहाँ पे होगा south pole, this one is your south pole होता है यहाँ पे, लेकिन साउथ पोल से तुम पहले ही हो तो यहाँ पे क्या मिलेगा, मिलेगा तो माइनस ई, लेकिन एक बीटा के डिफरेंस के बाद, यानी कि अगर इनका फेजर डायग्राम बनाए तो ये हो जाएगा तुम्हारा ई, ई वन और दिस वन ये तुम्हारा रेफरेंस लाइन हो गई and this one is your E two, ठीक है। और ये कितने से लैग कर रहा है, ये लैग कर रहा है बीटा से। बात समझ में आ गई। तो ये जो बीटा एंगल है ये शॉर्ट पिच एंगल है। अब देखो ये ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि देखो बीटा का मतलब हुआ कि जो सेकेंडरी कॉइल साइड है माइनस ई वाली जो साउथ पोल के अंडर में, वो बीटा डिग्री के बाद साउथ पोल के अंडर में एग्जैक्ट पहुंचेगी। तो यानी कि उसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो बीटा डिग्री के बाद होगी। बीटा का मतलब क्या हुआ, शॉर्ट पिच करने का क्या मतलब होता है मैं बता चुका हूँ। यानी कि जिस इंस्टेंट पे इस पे अगर हम बात करें जो नॉर्थ पोल के अंडर कंडक्टर है, अगर इसके अंदर इंस्टेंट पे प्लस पांच आ रहा है तो यहाँ पे अभी कितना है, माइनस का तीन है, तभी याद होगा आपको पुराना लेक्चर मेरा। और जब ये बीटा डिग्री के बाद जाके ये माइनस फाइव होगा, यानी कि बीटा डिग्री के बाद जाके ये माइनस फाइव होगा, तो माइनस तीन से माइनस पांच जो होगा वो बीटा डिग्री के बाद जाके होगा। तो बीटा डिग्री का डिले चल रहा है ना, यानी कि उसकी मैक्सिमम वैल्यू में। तो ई टू क्या है, मैक्सिमम वैल्यू, यानी कि ई टू मैंने क्या लिया है, माइनस फाइव लिया है, और ई वन क्या है, ये प्लस फाइव है। तो इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो कितना है, बीटा, यानी कि बीटा डिग्री के बाद जाके वो प्लस, सॉरी माइनस फाइव होगा। क्लियर हो गया यहाँ पे। और एडिटिव मैंने क्यों बनाया ऑलरेडी, क्योंकि हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं ई नेट यानी पोटेंशियल डिफरेंस की, और पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, E one minus E two होता है, तो इसीलिए हमने दोनों को एडिटिव पोलैरिटी में ऐड किया है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अब ये तुम्हारा यानी कि अगर इस पर्टिकुलर केस की बात करें शॉर्ट पिच केस की, तो ऐसे में जो नेट वैल्यू निकल के आएगी वो यहाँ से यहाँ तक की निकल के आएगी, दिस वन इज नेट वैल्यू, ये हो गई, और इसे मैं लिख सकता हूँ E net short, E net short कह सकता हूँ। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये ई नेट फुल पिच था टू ई के बराबर, ये हो गया ई नेट शॉर्ट। तो ये जो ई नेट शॉर्ट होगा, यहाँ से आप इजीली देख के बता सकते हो कि जो ई नेट शॉर्ट पिच है, ठीक है, वो हमेशा कम होगा as compare to the E net full pitch, सीधी सी बात है क्योंकि शॉर्ट पिच है। और ये जो मेन डिफरेंस आ रहा है ये ड्यू टू इस बीटा एंगल के कारण आ रहा है। बीटा क्या है, शॉर्ट पिच एंगल, यानी शॉर्ट पिच एंगल के कारण ये जो डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ आगे चलते हैं। ओके, तो देखो हमने अभी तक जो निकाला कि हमने ये पता कर लिया कि जो हमारा ई नेट बनेगा फुल पिच का वो ज्यादा होगा, ई नेट शॉर्ट पिच जो निकल के आएगा वो कम होगा as compare to the E net full pitch, ठीक है। और कितना कम होगा, तो E net short equal to K P times pitch factor into E net full. Clear हो गया यहाँ पे, यानी कि के पी टाइम्स होगा शॉर्ट, के पी टाइम्स जो होगा वो ई नेट फुल के बराबर होगा, ठीक है। तो यहां से Pitch factor की अगर वैल्यू की बात करें तो वो कितना निकल के आएगा, तो Pitch factor केपी को हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको नीचे भेज दो, तो ई नेट जो वोल्टेज निकल के आएगा शॉर्ट पिच में डिवाइड बाई ई नेट की जो वैल्यू निकल के आई है फुल पिच की, फुल पिच। क्लियर हो गया। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, कई बार इसी पे क्वेश्चन आ जाता है, डेरिवेशन आपसे ये डेरिवेशन वाला पार्ट है, इस पे क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। और इसको मैं कह सकता हूँ, तो यहाँ से हम जो एक डेफिनेशन निकाल सकते हैं Pitch factor की, तो केपी की जो वैल्यू निकाल दोगे, केपी क्या होता है, it is a ratio of EMF induced, EMF induced in short pitch coil, short pitch coil, यानी कि कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा शॉर्ट पिच कॉइल में, net voltage induced in short pitch coil divide by EMF induced in full pitch coil, EMF induced in full pitch.
Full pitch coil. Okay, clear हो गया यहाँ पे। तो देखो एक चीज तो क्लियर हो गई कि जो केपी की जो वैल्यू है EMF induce in short pitch coil divide by EMF induce in full pitch coil. अब देखो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, हमेशा ये वाली तो हमेशा सस्टेन करेगी, यानी कि ये इसका कभी कोई तोड़ नहीं है, यानी कि हमेशा जो शॉर्ट पिच कॉइल का जो वोल्टेज है इंड्यूस होने वाला वो हमेशा फुल पिच से कम होगा। तो इसीलिए केपी की जो वैल्यूज होंगी, यानी कि यहाँ पे लिख देता हूँ केपी की जो वैल्यूज होंगी वो कितनी होंगी, वो लेस देन होगी या इक्वल होगी वन के। क्लियर हो गया यहाँ पे, जिसमें से लेस देन वन होगी कब, जब शॉर्ट पिच कॉइल ले रहे हो, शॉर्ट पिच कॉइल, ठीक है, शॉर्ट पिच कॉइल, और इक्वल टू होगी वन कब, जब आप क्या लोगे, full pitch coil, full pitch coil. Clear हो रहा है। तो देखो केपी की जो वैल्यू होगी वो लेस देन वन होगी अगर शॉर्ट पिच कॉइल ले रहे हो, और इक्वल टू वन होगी अगर फुल पिच कॉइल ले रहे हो, ठीक है। तो यहाँ तक पूरा एनालिसिस मैंने कर दिया है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, Derivation शुरू करेंगे कि देखते हैं ड्राइव करके। तो formula Derivation देख लेते हैं, formula derivation, okay. Pitch factor को निकालेंगे जनरलाइज्ड केस के लिए कैसे होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डायग्राम बना लेना है, यानी कि हमने अभी देखा था कि एक हमारा वोल्टेज था E1, ठीक है, और एक ये वोल्टेज था तुम्हारा E2, दोनों बराबर थे, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस थी, this one is your net phasor sum, यानी कि ये जो हो गई ये नेट वोल्टेज हो गया शॉर्ट पिच कॉइल का। तो इसको नाम कर देते हैं ए, इसे कह देते हैं बी, इसे कह देते हैं सी, ठीक है, ए बी सी हो गया, क्लियर हो गया यहाँ पे। ओके, नाउ मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, और ये इसको कर देता हूँ, this one is your E two, clear हो गया। अब ये जो एंगल है ये कितना है, ये तुम्हारा बीटा एंगल है, क्लियर हो गया यहाँ पे। अब देखो बीटा एंगल है, अब डिस्टेंस की बात करें तो देखो क्योंकि E1 की जो वैल्यू होगी वो E2 होगी मैग्नीट्यूड वाइज, यानी कि हमेशा ही दोनों बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि भाई फ्लक्स अगेन सेम कहानी, फ्लक्स सेम है, स्पीड सेम है, तो फ्लक्स कटिंग एक्शन भी सेम होगा, तो बनने वाला जो मैक्सिमम वोल्टेज है वो कितना होगा, सेम होगा दोनों का, तो E1 equal to E2 होंगे मैग्नीट्यूड वाइज, ठीक है। तो यानी कि ये वाली कॉइल साइड जो है वो इस वाली कॉइल साइड के, वो सॉरी ये वाला साइड जो है इस वाली साइड के बराबर है ट्रायंगल की, ठीक है। नाउ अब देखो जब दो साइड बराबर होती है तो this one is your A B C, ये क्या हो गया, अब क्योंकि ए बी इक्वल टू है बी सी के, तो ऐसी, ऐसे ट्रायंगल को हम लोग तो ट्रायंगल ए बी सी ये क्या हो गया, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया तुम्हारा, ठीक है, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया ये, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। आ, मैंने शॉर्ट में लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया ये। अब अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो दिस वन, ये वाला जो एंगल होगा और ये वाला एंगल भी बराबर होंगे, दोनों सेम साइड है, ठीक है। और आपको अभी पीछे आया ना, आप पिछले लेक्चर में अगर बात करें डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का जब मैंने निकाला था, वहाँ पे आइसोसेलेस ट्रायंगल का मैंने ज्योमेट्रिक रूल्स आपको बताए थे, वहाँ यूज करे थे। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ से सेंटर से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, आ, सामने की तरफ, ये परपेंडिकुलर 90 डिग्री की, तो वो क्या करेगी, इस पूरी साइड को दो पार्ट्स में तोड़ेगी, यानी कि this one is your equal to this one, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगी। और अगर ये पॉइंट कह देता हूँ डी, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ए डी इक्वल हो जाएगा डी सी के, ठीक है, और हम कह सकते हैं ए सी इक्वल हो जाएगा टू टाइम्स ए डी के, एक ही बात है, सिंपल है, जैसे पुराने लेक्चर में हमने डिस्कस करा था, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। नाउ अब देख लेते हैं, यहाँ तक का कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब ये एंगल अगर तुम्हारे पास ये वाला एंगल है, एक ये एंगल है और ये वाला एंगल है, तीन एंगल हमें और फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले अब मैं इस ट्राइंगल की बात करता हूँ, यानी कि अब मैं बात करने जा रहा हूँ, ये वाला ट्राइंगल ले लेते हैं, this one is your A, this one is your B and this one is your D, ठीक है। तो ये तुम्हारा 90 डिग्री है, ये तुम्हारी साइड जो है वो ई वन है, दिस वन इज बीटा। अच्छा ये आपको पता होगा अगर ये एंगल बीटा है, ठीक है, ये पर्टिकुलर पार्ट, तो ये दोनों एंगल कितने होंगे, beta by two, beta by two होंगे। सिंपल मैथ्स का रूल है ये, अगर आपको नहीं आता तो आप नाइन टेंथ क्लास की मैथ को देख सकते हैं, ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको ये चीज़ पता होगी। तो ये जो पर्टिकुलर एंगल होता है बीटा, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्योंकि दोनों एंगल बराबर हैं तो दिस वन इज कितना होगा, ये वाला जो एंगल हो गया ये हो गया बीटा बाई टू, इसी तरीके से ये वाला जो एंगल हो जाएगा बीटा बाई टू हो जाएगा। यानी कि ये जो पर्टिकुलर, अगर ये मान लेते हैं नब्बे है तो ये पैंतालीस पैंतालीस हो जाएंगे, ये एक सौ बीस है तो ये साठ साठ हो जाएंगे। यानी कि ये जो एंगल होता है पर्टिकुलर ये इक्वली डिवाइड हो जाएगा दोनों में, तो beta by two beta by two, तो ये वाला एंगल तुम्हारा कितना आ गया, बीटा बाई टू एंगल आ गया। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अब अगर इस पर्टिकुलर एंगल की बात करी जाए, ये वाला एंगल, तो ये कितना हो जाएगा, सिंपली आप कह सकते हो this one is 90 minus beta by two, ठीक है। तो थोड़ी सी आपको मैथ्स पता होनी चाहिए, बेसिक जिसे कहते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल की मैथ्स आपको ज्योमेट्री पूरी तरीके से क्लियर होनी चाहिए। क्लियर। तो ये बीटा बाई टू है, this one is your D, ये वाला पर्टिकुलर एंगल कितना 90 डिग्री है, ये तुम्हारा 90 डिग्री क्योंकि परपेंडिकुलर डाला था मैंने एसी के ऊपर, तो ये जो एंगल होगा 90 माइनस बीटा बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखो अगर हम बात करते हैं केपी की, तो केपी जो होता है इक्वल होता है किसके, इक्वल होगा आपके आ, फुल पिच के सम के। फुल पिच का सम कितना होता था याद होगा आपको, full pitch sum KP equal to EMF of a full pitch divide by EMF of short pitch, ठीक है। तो ईएमएफ ऑफ शॉर्ट पिच कितना है, एसी है, ठीक है, और ईएमएफ ऑफ फुल पिच कितना है तो उसको निकाल लेते हैं। देखो फुल पिच जो होता है वो कितना होगा, E one plus E two होगा, सीधा सीधा ऐड कर देंगे हम उनको। अब ई वन की जो वैल्यू, अब दोनों क्योंकि बराबर हैं, ई वन और ई टू देखो यहाँ से हमें लिखा बराबर है, तो टू ई वन कह सकता हूं मैं, और ई वन कैसे लिया हुआ है, टू इंटू ए बी, ठीक है, ये देखो ए बी तो है, ठीक है, तो E one equal to two into A B है, तो ई फुल पिच कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा टू इंटू ए बी। तो यहां से हम कह सकते हैं this one is your two into A B divide by, अच्छा एक चीज को मैंने उल्टा लिख दिया यहाँ पे, आ, अभी इसको सही कर देते हैं, रुको वेट, ओके इसको मैंने ऊपर नीचे लिख दिया था, इसको बस यही गलती है, इसको सही कर लो। आ, ठीक है, तो यहाँ पे दोबारा लिख देते हैं के पी इक्वल टू कितना होता है, E into short pitch divide by E into full pitch. Clear हो गया। अब के ई इंटू शॉर्ट पिच अपॉन में ई इंटू फुल पिच हो गया, तो शॉर्ट पिच का वैल्यू कितनी निकल के आएगी, शॉर्ट पिच की अगर बात करते हैं तो this one is your A C, short pitch का ये तो नेट वोल्टेज है, ई नेट वोल्टेज शॉर्ट पिच का क्या है ए सी, ये रहा, यही तो नेट वोल्टेज है ए सी। और फुल पिच की अगर बात कर ले तो यहाँ से निकाल ले कितना, two into A B. Clear हो गया, ये नहीं गलत है, तो ये हो गया। तो यानी कि हम के पी को हम कह सकते हैं के पी को A C divide by two into A B. ठीक, यहाँ तक सब कुछ क्लियर चल रहा है, किसी भी तरीके का डाउट नहीं होना चाहिए ना। अब ए सी को हमने अभी तोड़ा, ए सी इक्वल टू निकल के आया, ए सी को टू ए डी निकाल दिया, A C equal to two A D के बराबर हो गया है। अब यहाँ तक की क्लियर है। अब ए डी की वैल्यू जरा निकाल के देखो कितनी आ रही है, तो ए डी की जो वैल्यू है, ए डी ये रहा A D, this one is your A D, ये बेस है, ये हाइपोटेनियस है, ये तुम्हारा क्या है उस पर परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो अब यहाँ से क्लियर कर सकते हो, आपको पता होगा कि भाई अगर ये कोई ट्रायंगल है, this one is 90 degree, this one is your theta, तो ये जो एंगल होता है, ये जो पर्टिकुलर साइड होती है ये क्या होती है, अगर ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो this one is your A B cos theta. तो उसी तरीके से ए डी इक्वल टू कितना हो जाएगा, ए बी कॉस, अब थीटा कितना है, थीटा है तुम्हारा बीटा बाई टू, तो कॉस बीटा बाई टू, तो this one is your cos beta by two, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, इसमें कोई तरीके का डाउट नहीं होना चाहिए, समझ में आ गई होगी बात। तो A D equal to A B cos beta by two, ठीक है। अब A C equal to two A D है, तो ए सी की वैल्यू यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, ए सी इक्वल टू कितना है, टू ए डी है divide by two A B, यहाँ से यहाँ कैंसिल कर दो, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं A D divide by A B, ठीक है। अब ए डी की वैल्यू, ये वाली जो वैल्यू निकाल के आए हो इसे यहाँ पुट कर दो भैया, तो this one is your A B cos beta by two divide by A B, ठीक। तो ए बी और ए बी कैंसिल हो गए, तो फाइनली अगर के पी की वैल्यू की बात करी जाए तो कितनी निकल के आ गई भैया, कॉस बीटा बाई टू, ठीक है। तो यानी कि हम कह सकते हैं यहाँ से जो हमने सॉल्व करा कि केपी की जो वैल्यू आई है वो किसके बराबर आई है, cos beta by two, this one is your pitch factor, ठीक। तो बीटा समझ में आ गया, बीटा क्या है तुम्हारा इलेक्ट्रिकल एंगल है, इलेक्ट्रिकल एंगल है, और क्या है beta, beta is your short pitch angle, short pitch angle, short pitch angle. समझ में आ गया होगा यहाँ पे, इसमें किसी भी तरीके का डाउट मैंने नहीं छोड़ा है, ठीक। पुराना मैं एक बार बता दूं, Derivation करना कैसे, सबसे पहले आपको ये ट्रायंगल ले लेना है, उसके बाद आपको क्या करना है, आइसोसेलेस ट्रायंगल इसको प्रूफ कर देना है, सिंपल सी चीज़ है, क्योंकि हमने क्या कर रखा है, नेट जो वोल्टेज है, ठीक है, हमारे पास जो नेट वोल्टेज है ई वन और ई टू, ये दोनों बराबर होंगे यहाँ से, तो जब ये दोनों बराबर हैं तो this one is your isosceles triangle हो गया ए बी सी। अब आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर परपेंडिकुलर डालोगे तो ए डी को दो, ए सी को दो पार्ट में तोड़ेगा, ए डी और डी सी, तो ए सी की वैल्यू निकल के आ गई टू टाइम्स ए डी, ठीक है। आ, ये मैं आपको एक बार रिवाइज करा दे रहा हूँ, ब्रीफ रिव्यू, ठीक है। आ, ठीक, तो एसी की वैल्यू कितनी आ गई, टू टाइम्स एडी निकल के आ गई। नाउ केपी की जो वैल्यू होती है कितनी थी, शॉर्ट पिच वोल्टेज अपॉन में फुल पिच वोल्टेज। अब शॉर्ट पिच का जो वोल्टेज होगा वो कितना होगा, वो देखो रिजल्टेंट होगा ए बी और ए सी का कितना होगा, A A C, this one is your resultant voltage, तो ये आ गया तुम्हारा ए सी। और जो फुल पिच होगा वो कितना होगा, फुल पिच हमने देखा यहाँ पे फुल पिच इक्वल टू होता था E one plus E two, या कह सकते हैं अब दोनों क्योंकि वो मैग्नीट्यूड बराबर हैं तो टू ई वन कह सकता हूँ, और ई वन क्या है ए बी है, तो टू टाइम्स ए बी कह सकता हूँ, तो यहाँ पे आ गया two times A B, clear हो गया। अब देखो हमने क्या करा, ए सी के पी की वैल्यू यहाँ से निकल के आ गई ए सी अपॉन में टू टाइम्स ए बी। अब ए सी को हम लोग क्या लिख सकते थे, टू टाइम्स ए डी, तो यहाँ टू टाइम्स ए डी लिख दिया, टू से टू कैंसिल कर दिया, A D upon A B आ गया। अब ए डी जो है, अब इस ट्राइंगल को देखो पूरी तरीके से ए बी डी को, तो अगर इस ट्राइंगल को देखोगे तो ए डी ये जो वैल्यू है ये कितनी होगी, कॉस ए बी होगी, cos theta, A B cos theta, तो ए बी कॉस थीटा कितना है, बीटा बाई टू है, ये मैंने बताया था। अगर ये एंगल पर्टिकुलर बीटा है तो ये आइसोसेलेस ट्राइंगल के अंदर जो दोनों एंगल होंगे इक्वल एंगल, वो कितने होंगे, beta by two, beta by two, समझ में आ गया। तो this one is your beta by two, तो ये बीटा बाई टू आ गया, तो यानी कॉस बीटा बाई टू, तो ये ऊपर नीचे A B A B cancel हो जाएंगे, के पी की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, कॉस बीटा बाई टू आ जाएगी, जो हमने यहाँ पे फाइनली फॉर्मूले में निकाला है, ठीक है। तो this one is your cos beta by two, ये आपका फॉर्मूला हो गया। बीटा तुम्हारा इलेक्ट्रिकल एंगल होगा और क्या शॉर्ट पिच एंगल, यानी कि अगर तुम्हें दे रखा है कि जो तुम्हारा कॉइल स्पैन है, अगर किसी क्वेश्चन में दे रखा है coil span, coil span equal to दे रखा है 150 डिग्री, तो बीटा कितना होगा, तो बीटा होगा तुम्हारा 180 माइनस 150 इक्वल टू कितना हो गया, 30 डिग्री का शॉर्ट पिच है, यानी कॉइल स्पैन कितना हो गया, 30 डिग्री का हो गया। क्लियर हो गया यहाँ पे, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। अच्छा एक बार ये भी हो जाता है, मान लो कहीं पे दे रखा है, अगर तुम्हें किसी एग्जांपल, एक क्वेश्चन और इस टाइप के आते हैं कि एग्जांपल दे रखा होता है कि एक स्लॉट है, स्लॉट का जो एंगल है वो कितना है, वो 10 डिग्री का है, ठीक है। स्लॉट एंगल है, इलेक्ट्रिकल एंगल स्लॉट का 10 डिग्री का, यानी कि ये होगी तुम्हारी अल्फा ई की वैल्यू, ठीक है। और तुमसे और ये बताया हुआ है कि बीटा निकालना है तुम्हें, ठीक है। ये दे रखा है 3 स्लॉट शॉर्ट है, जो वाइंडिंग है वो 3 स्लॉट शॉर्ट है, 3 स्लॉट शॉर्ट, ठीक है। अब बीटा तुम्हें निकालना है, तुम्हें केपी निकालना है। अब केपी के लिए तुम्हें बीटा निकालना पड़ेगा, तो बीटा हमने बताया था शॉर्ट पिच एंगल होता है, तो शॉर्ट पिच कितने, 3 स्लॉट शॉर्ट हैं, तो 3, और उन तीनों स्लॉट का एंगल कितना है, तो इंटू अल्फा, ठीक है। तो बीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ से, 3 इंटू दस, यानी कि बीटा इक्वल टू 30 डिग्री, समझ में आ रहा है। तो यानी कि हम बीटा का यहाँ से एक फॉर्मूला और निकाल सकते हैं, जो बीटा की जो वैल्यू होती है equal to short pitch slots, ये मैंने निकालना सिखाया है आपको पहले भी पुराने लेक्चर्स में, short pitch slots into slots angle, slot angle, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, यानी कि ये तुम्हें मैक्सिमम यूज होगा। कभी-कभी मैक्सिमम केसेस में आपको शॉर्ट पिच स्लॉट्स ही दे रखे होते हैं, एंगल नहीं दे रखा होता है, ठीक है। तो बीटा इक्वल टू कितना हो गया, मान लेते हैं ये तुम्हारा एस है और ये होता है अल्फा, तो short pitch slots into alpha, ठीक है, ये इलेक्ट्रिकल।
ठीक है, तो कभी भी अगर तुम्हें इस तरीके क्वेश्चन आता है जहां पे शॉर्ट पिच स्लॉट्स तो दे रखे हैं पर अल्फा नहीं दे रखा, तो वहां कैसे सॉल्व करोगे? तो इस तरीके से शॉर्ट पिच स्लॉट्स इंटू उनको मल्टीप्लाई कर दोगे, this one are equal to the short pitch angle. तो बीटा ये शॉर्ट पिच एंगल है तो वो किसके बराबर होगा? Short pitch slots into slot angle के बराबर होगा। क्लियर हो गया यहाँ पे, इसमें कोई डाउट नहीं चाहिए। ना ये क्वेश्चन करके देख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे। हमारे पास एक एग्जाम्पल है कि इफ अ कॉइल, क्वेश्चन समझो, इफ अ कॉइल, अगर कोई कॉइल है, इफ अ कॉइल स्पैन, अगर उसका जो कॉइल स्पैन है वो कितना है, 150 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है, ओके। नाउ तुम्हें निकालना है Pitch factor केपी, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर अपने अपनी कॉपी पे सॉल्व करिए। 150 है तो बीटा इक्वल टू कितना होगा, 180 माइनस 150 इक्वल टू कितना आ गया, 30 डिग्री आ गया, ठीक है। तो यहाँ से केपी की वैल्यू कितनी निकली, KP equal to cos 30, ठीक, 30 डिवाइड बाई 2, यानी कितना आ गया कॉस 15, यानी कॉस 15, और कॉस 15 की जो वैल्यू होती है कैलकुलेटर से नक्के निकालो कितनी होगी, 0.96 आंसर आ गया। क्लियर हो गया। तो this one is a simplest example दिया है मैंने, और Pitch factor के ऊपर मैं एक जो न्यूमेरिकल्स आते हैं उनके ऊपर आपके एक अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, उसके लिए आप जुड़े रहें और देखते रहें सारे के सारे पार्ट्स लेक्चर्स के, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैं लेक्चर कंक्लूड करता हूँ। Pitch factor I hope पूरी तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा किस तरीके से होता है और क्या इसका असर होता है, ये सारी चीज़ें आपको दिख गई होंगी, फॉर्मूले में Derivation कर लिया, ठीक है। आ, इसके न्यूमेरिकल्स के लिए और डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के न्यूमेरिकल के लिए आने वाले लेक्चर्स आप देखते रहें, जल्दी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अगर मन में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।